नमस्कार and I welcome you all to StudyIQ. मैं हूं PRASHANTDHAWAN। Now global media आज के समय एक टॉपिक को एक्सटेंसिवली कवर कर रहा है, वो ये है कि यूएस की सीक्रेट सर्विस आज के समय अलर्ट पे है, क्योंकि यूएस को रिपोर्ट मिली है कि Iran अटैक कर सकता है ट्रंप पे, Iran मारना चाहता है donald trump को। यहाँ पे आप देख पाओगे Trump security boosted weeks ago over Iran plot to kill him. हाल ही में आपको पता है जैसे कि ट्रंप को मारने की कोशिश करी गई थी। इंटरेस्टिंगली इस अटैक से पहले ट्रंप की सिक्योरिटी बढ़ाई गई थी, क्योंकि यूएस की इंटेलिजेंस को यह जानकारी मिली कि Iran भी ट्रंप को मारना चाहता है। बाय the way, जो इन पर 14 जुलाई को यह अटैक हुआ था, इसमें Iran की इन्वॉल्वमेंट थी नहीं। Iran का अटैक अभी होना बाकी है। और आप एक बात नोट करोगे, रिपब्लिकन पार्टी जिस पार्टी में है donald trump, उसके बहुत सारे लीडर्स आज के समय ओपनली ये कह रहे हैं कि any attempt by Iran to assassinate President Trump, अगर Iran ने कोशिश भी करी प्रेसिडेंट ट्रंप को मारने की, ये एक ACT OF WAR माना जाएगा। और आप देखोगे यूएस के बहुत सारे लॉ मेकर्स ओपनली ये बात बोल रहे हैं, और मेरे हिसाब से अमेरिकन्स का ये स्टांस बिल्कुल ठीक भी है। जी हाँ, बिल्कुल, यहाँ पे मैं कहूँगा कि अमेरिकन्स बिल्कुल सही बात कर रहे हैं कि अगर Iran Trump को मारने की कोशिश भी करता है, अमेरिका को ट्रीट करना चाहिए इसे as an ACT OF WAR. Reason मैं आपको ये बताता हूं, क्योंकि donald trump अगर मर जाते, अगर 14 जुलाई को ट्रंप मर जाते, लिटरली यूएसए में सिविल वॉर हो सकती थी। डेमोक्रेट रिपब्लिकन पार्टी के जो सपोर्टर्स हैं सड़कों पे आ जाते, भारी हिंसा होती। यहाँ पे आप देख पाओगे अगेन, ये सिर्फ मेरी स्टेटमेंट नहीं है, पूरी दुनिया ये कह रही है कि 1 inch away from civil war, एक इंच गोली अगर थोड़ा सा और इधर उधर होती और ट्रंप की अगर मौत हो जाती तो बिल्कुल यूएसए में सिविल वॉर हो सकती थी। इंटरेस्टिंगली जब ट्रंप को गोली लगी थी ना, तो पूरे यूएसए में एक ट्रेंड नोट किया गया कि अचानक से लोगों ने गूगल सर्च इंजन पर लगातार civil war to, civil war to, American civil war, ये सब सर्च करना स्टार्ट कर दिया था। और जैसे ही अमेरिकन्स ने ये बात लिखनी स्टार्ट कर दी कि अगर हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट ट्रंप को मारने की कोशिश करी तो हम इसको मानेंगे as an ACT OF WAR, Iran ने सडनली अपना जो पोस्चर है ये करेक्ट कर दिया। Iran ने इंटरनेशनल मीडिया को ये कहा कि देखो, जो भी रिपोर्ट यूएसए को आई है, यूएसए की इंटेलिजेंस को जहां से भी पता लगा है, वो रिपोर्ट गलत है, हम लोग ट्रंप को मारना नहीं चाहते। ना यहाँ पे मुझे बोलना पड़ेगा, ये Iran का एक कंप्लीट यू टर्न है, क्योंकि पिछले 4 सालों में Iran ने, इनके रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर ने बहुत सारी वीडियोस पब्लिश करी है जहां पर लिटरली ये दिखा रहे हैं कि कैसे ये donald trump को मारेंगे। इधर आप देख पाओगे 2022 का आर्टिकल है, the Jerusalem post का, इजरायली मीडिया है, और यहाँ पर ये वो वीडियो है जो Iran ने पोस्ट करी थी। ये वीडियो आयतुल्लाह अली खमेनी, जो Iran के सुप्रीम लीडर हैं, जो प्रेसिडेंट से भी ऊपर आते हैं, उनकी वेबसाइट पर ये वीडियो डाली गई थी। और इधर आप देख पाओगे यहाँ पर इस वीडियो में ट्रंप का जो फ्लोरिडा बीच हाउस है ये दिखाया है, ठीक है। यहाँ पे ट्रंप गोल्फ खेल रहे हैं, ये दिखाया इन्होंने यहाँ पर। ये सब ऑफकोर्स थ्री डी एनिमेशन से बनाया गया है। और फिर यहाँ पे एक छोटा सा ये टॉय टाइप का ये काम करना स्टार्ट कर देता है और ये अटैक करेगा ट्रंप को। ऑब्वियसली Iran के पास इतने हाईटेक गैजेट्स लगता नहीं है कि होंगे, मगर इस टाइप की उन्होंने वीडियोस बहुत सारी निकाली थी। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये व्यक्ति, ये है कसिम सुलेमानी। जब donald trump पावर में थे तब 2020 में ट्रंप ने ऑर्डर दिया था कि सुलेमानी को मार देना चाहिए। तो यूएस मिलिट्री ने क्या किया कि कसिम सुलेमानी जब Iran से बाहर निकलकर इराक में गया तो एक ड्रोन अटैक से कसिम सुलेमानी को मार दिया। इसकी वजह से पूरा Iran, मैं कहूंगा, नेशनल मॉर्निंग में चला गया था। पूरा Iran शोक मना रहा था क्योंकि कसिम सुलेमानी Iran के सुप्रीम लीडर के बहुत ज़्यादा करीबी थे। तो आप नोट करोगे इस वीडियो में भी इन्होंने यहाँ पर ये कसिम सुलेमानी की जो फोटो है ये दिखाई है, almost as an act of revenge कि ट्रंप ने कसिम सुलेमानी को मारा था, अब ये लोग ट्रंप को मारेंगे। और इस वीडियो में आप देखोगे ट्रंप को टारगेट किया जाता है और इस तरीके से यहाँ पे अगेन Iran के पास ऐसे गैजेट्स है भी नहीं, कहीं से भी कुछ भी you know three D software आ गया, कुछ भी बना रहे हैं। तो ये यहाँ पे आप देखोगे ऊपर एक बड़ा ड्रोन आ जाता है और ये ट्रंप को मार देता है। तो अगेन इस टाइप की वीडियोस Iran लगातार अपलोड करता रहा था और अब अचानक से Iran का ये कहना कि नहीं हम ट्रंप को नहीं मारना चाहते, ये एक बहुत बड़ा यू टर्न है। और सबसे ज़्यादा फनी बात यह है कि Iran की सरकार ने आगे ये भी कह दिया कि ये लोग एक्चुअली ट्रंप को मारना नहीं चाहते, ये लोग चाहते हैं कि ट्रंप जेल में जाए। क्यों? क्योंकि ट्रंप की वजह से ही कसिम सुलेमानी, जनरल कसिम सुलेमानी को मारा गया था। तो अगेन ये व्यू पॉइंट है Iran का। मगर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर देखने वाली ये भी है कि ट्रंप की जो सिक्योरिटी है इसमें हाल ही में मेजर चेंजेस किए गए हैं। सबसे बड़ा चेंज तो आप ये देखोगे कि ट्रंप की जो कोर टीम है सिक्योरिटी गार्ड्स की, वहां पे विमेन आपको नहीं दिखेंगी, क्योंकि जब ट्रंप पे अटैक हुआ उसके बाद ऐसी इमेजेस सामने आई ना, तो आप कह लो यूएसए में कई लोगों ने ब्लेम किया कि फीमेल एजेंट्स को क्यों डिप्लॉय कर रखा था ऐसी जगह। और कुछ लोग तो ये भी कह रहे थे कि ट्रंप एक बहुत ज़्यादा लंबे व्यक्ति हैं, उनकी हाइट छः फुट से भी ऊपर है, तो विमेन काफ़ी बार उनको एक प्रोटेक्टिव कवर दे भी नहीं पाएंगी because of the height issue. तो इसलिए अब आपने देखा होगा ट्रंप अब जहां भी जा रहे हैं इनकी सिक्योरिटी में कंप्लीटली हर जगह आपको मैन दिखेंगे और जो एजेंट्स हैं ये भी चेंज हो चुके हैं, ज़्यादा एक्सपीरियंस एजेंट्स अब डिप्लॉय कर दिए गए हैं। क्लियरली अब यूएस गवर्नमेंट भी ट्रंप की सिक्योरिटी को लेकर बहुत सीरियस है, क्योंकि अगर कहीं से भी news आ जाती है कि एक अटैक होने के बाद फिर से ट्रंप पे असैसिनेशन का अटेम्प्ट हुआ, इससे देखिए यूएस की सिक्योरिटी को लेकर बहुत ही सीरियस क्वेश्चंस खड़े हो जाएंगे। तो अब से लेकर नवंबर 2024 का टाइम बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाला है, क्योंकि यूएस की हिस्ट्री रही है कई बार इनके प्रेसिडेंट्स पर असैसिनेशन अटेम्प्ट्स हो चुके हैं, चाहे रोनाल्ड रेगन हो या फिर उससे पहले आप जाओ जॉर्ज डब्ल्यू बुश और even Gerald Ford. I mean list इतनी लंबी है, कई अमेरिकन प्रेसिडेंट्स को सक्सेसफुली असैसिनेट भी कर दिया गया था। फॉर एग्जांपल सबसे बड़ा नाम यहाँ पे सामने आता है एब्राहम लिंकन, और एब्राहम लिंकन तो खैर पहले यूएस प्रेसिडेंट थे जिनको असैसिनेट किया गया था। उसके बाद की जो लिस्ट आप अगर देखो तो James A Garfield, William McKinley, John F Kennedy. तो यूएस की एक बहुत ज़्यादा ब्लडी हिस्ट्री ऑफ असैसिनेशंस और आज के समय ट्रंप को प्रोटेक्ट करके रखना ये यूएस की सीक्रेट सर्विस एजेंसीज का मेन ऑब्जेक्टिव है। तो ये टॉपिक देखिए अभी बहुत ही ज़्यादा news में रहेगा, तो इससे रिलेटेड कुछ अपडेट्स आती हैं, मैं आपके लिए बाद में अपडेटेड वीडियो ले आऊँगा। You will miss, देखना होगा will Iran miss और नॉट. Now finally यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, हाल ही में वो कौन से सिटिंग वर्ल्ड लीडर हैं जिन्होंने 100 मिलियन फॉलोअर्स का मार्क क्रॉस कर दिया एक्स डॉट कॉम पे, मतलब ट्विटर पे 100 मिलियन फॉलोअर्स अब इनके हो चुके हैं। ये हैं यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, जो biden, Narendra Modi, Emmanuel Macron या फिर जस्टिन ट्रूडो। वैसे अगर मैं बात करूं उन लीडर्स की जो पावर में नहीं है, पहले प्रेसिडेंट रह चुके हैं, उस केस में अगर हम देखें तो बराक ओबामा कोसो आगे हैं। 100 मिलियन छोड़िए, इनके फॉलोअर हैं 131 मिलियन। तो बताइए अब आज के समय जो सिटिंग वर्ल्ड लीडर्स हैं उनमें सबसे आगे कौन निकल चुका है, 100 मिलियन फॉलोअर्स का मार्क किसने क्रॉस किया है? कमेंट सेक्शन में करिए आंसर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाए कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि studyiq का जो प्रतिज्ञा बैच है ये शुरू हो जाएगा 18 जुलाई से। 18 जुलाई को है पहली क्लास, मतलब कि आपकी यूपीएससी प्रिपरेशन का पहला दिन। सब कुछ बिगिनिंग से स्टार्ट होगा, चाहे हिस्ट्री, पॉलिटी, कोई भी और topic, everything will start from chapter 1। तो आज या फिर 18 तारीख से पहले पहले आप अगर एनरोल कर लेते हैं तो पहली क्लास आप अटेंड कर रहे होंगे with the rest of studyiq students. तो आपको करना क्या है, सिंपली जाइए वीडियो के कमेंट सेक्शन में, पिन कमेंट में आपको मिलेगा यहाँ पर ये लिंक, और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं studyiq का प्रतिज्ञा बैच। इस लिंक पर क्लिक करके आपके सामने खुल जाएगा ये पेज और यहाँ पे आप बाय कर पाओगे the P2I foundation batch. इसे हम P2I इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पे आपका प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तीनों कवर किया जाएगा। यहाँ पे आपको मिलती है वन टू वन मेंटरशिप जो शायद किसी और कोर्स में आपको ना मिले, answer writing program, test series भी आपको मिलेगी और आपके घर में बुक्स भी डिलीवर की जाएंगी। मगर जो यहाँ पर प्राइस लिखा है ये पे मत कर देना, सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए PD10 and the prices will start falling. आप और वैसे जो कोड यहाँ पर लिखे हैं अगर आप इनको यूज करते हैं तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट नहीं मिलेगा। You will get the maximum discount possible by using the code PD10। तो याद रखिएगा 18 जुलाई को है पहली class. The best time to start is now. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.